महाराष्ट्र में अब नहीं बजेगा हनुमान चालीसा। जी हां, चौंकिए मत, यह हम नहीं कह रहे, यह महाराष्ट्र की शिवसेना सरकार द्वारा लिया गया फैसला है। आपने सही सुना। शिवसेना प्रमुख और महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे के प्रशासनिक अधिकारी नासिक पुलिस कमिश्नर दीपक पांडे ने बयान देते हुए कहा है कि महाराष्ट्र में रमजान को देखते हुए अजान से 15 मिनट पहले से अजान के 15 मिनट बाद तक कोई भी धार्मिक गीत या हनुमान चालीसा नहीं चलेगा। जी हाँ, और साथ ही साथ मस्जिद के आसपास 100 मीटर तक तो हनुमान चालीसा या कोई भी धार्मिक भजन या गीत बजना ही नहीं चाहिए। महाराष्ट्र सरकार के पुलिस कमिश्नर के बयान से लोगों के अंदर काफ़ी नाराज़गी है, क्योंकि शिवसेना उन्हीं राज ठाकरे की पार्टी है जो पूरे महाराष्ट्र पर राज करते थे। उनके सामने कोई भी मुस्लिम नेता हिंदुओं के खिलाफ आवाज़ उठाने की जुर्रत भी नहीं करता था। इस फैसले को महाराष्ट्र की जनता स्वीकार करेगी या इसका विरोध करेगी, यह तो देखने वाली बात होगी, लेकिन अभी भी ट्विटर पर लोग इसका खासा विरोध कर रहे हैं। कोई यूज़र कुछ लिख रहा है तो कोई यूज़र सरकार को बुरा भला कह रहा है। अब आपको वो बयान सुनवाते हैं जो पुलिस कमिश्नर दीपक पांडे ने एएनआई को दिया है।
महाराष्ट्र पुलिस अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के सेक्शन 40 अंतर्गत पुलिस आयुक्त को यह अधिकार है कि जब भी समाज में कोई धार्मिक या सामाजिक जो उथल-पुथल है उसको कंट्रोल करने के लिए जो लीगल राइट्स और कस्टमरी राइट्स हैं उनका ध्यान रखते हुए पुलिस आयुक्त तो वहाँ पर शांति प्रस्थापित करने के लिए संबंधित पक्षकारों, नागरिकों और इतर यंत्रणा को कोई भी आदेश जारी कर सकती है। इसके तहत महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना ने जो यहाँ पर अर्ज किया था वो, साथ ही में जो मरकज़ जो समाज है उन नासिक की, उन लोगों ने जो मुस्लिम लोगों के तरफ से जो अर्ज किया था वो 18 जुलाई 2005 का माननीय सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय महाराष्ट्र शासन के तरफ से अलग-अलग समय पर जो ध्वनि प्रदूषण के क्षेत्र में जो शासन निर्णय जारी किए गए हैं वो, और नासिक शहर पुलिस आयुक्तालय की विशेष शाखा ने जो गोपनीय अहवाल सबमिट किया है, इन पांचों चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जो पुलिस आयुक्त ने ऐसा आदेश पारित किया है कि जो मुस्लिम समाज का जो कस्टमरी राइट है अजान पढ़ने का, उसको रिकॉग्नाइज़ किया गया है। और इसके अंतर्गत जो सुबह के पाँच बजे का अजान है, दोपहर के सवा बजे का, शाम के साढ़े सवा पाँच और साढ़े छः बजे का और रात के साढ़े आठ बजे का, ऐसे पाँच अजान के समय में पंद्रह मिनट पहले और पंद्रह मिनट बाद और मस्जिद के सौ मीटर के अंतर्गत कोई भी जो है भजन कीर्तन या दूसरे वाद्य बजाने का या फिर हनुमान चालीसा वगैरह का पाठ करने का अधिकार नहीं है। इसके पीछे उद्देश्य ये है कि किसी भी व्यक्ति के अधिकार वहाँ समाप्त होते हैं जहाँ दूसरे व्यक्ति के अधिकार शुरू होते हैं। और भारत के संविधान के अंतर्गत और जो समा जो समाज के प्रति जो जवाबदारी है इसकी हम शपथ लेते हैं और इसके तहत सामाजिक सुव्यवस्था को बरकरार रखने के लिए जो है ये आदेश पारित किया गया है।